गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, खूब अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। बहुत अच्छी बात है बेटा। चलिए फिर आज हम कौन सा नया सबक पढ़ते हैं? चैप्टर नंबर थर्टी वन यानी सबक इकतीस। क्या पढ़ेंगे बेटा? Nya Ghar. क्या पढ़ेंगे? Nya Ghar. तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। ये देखिए, हिरन ने अपने दोस्त बकरे से कहा, आओ एक घर बनाएँ। बकरा बोला, बहुत अच्छा, मैं तैयार हूँ। बकरा तैयार भी हो गया। ठीक है बेटा, आगे चलते हैं। हिरन ने कहा, किसने कहा? हिरन ने, मैं जमीन खोदूँगा और तुम लकड़ियाँ लाओ। दोनों चले, एक हरे भरे पहाड़ के पास की जगह पसंद की। कहाँ पे पसंद की बेटा? पहाड़। ये जगह बहुत ही खूबसूरत थी। दोनों खुश हुए और घर बनाने लगे। पास ही एक बतख रहा करती थी। उनके पास गई और बोली, मुझे अपना साथी बना लो, अकेले जी नहीं लगता। हिरन और बकरे ने बतख से पूछा, बहन तुम क्या करोगी? हिरन और बकरे ने किससे पूछा? बतख से कि बहन आप क्या करोगे? घर की छत के लिए घास चुनकर लाऊँगी। किसने बोला? बतख ने। घर की छत के लिए घास चुनकर लाऊँगी। हिरन और बकरे ने कहा, अच्छा आओ मिलकर घर बनाएँ। हिरन, बकरा और बतख घर बनाने लगे। एक खरगोश झाड़ियों में से उछलता कूदता निकला और बोला, क्या बोला बेटा? आगे चलते हैं। ये देखिए, दोस्तों सलाम। क्या क्या बोला बेटा? दोस्तों सलाम, मुझे भी अपना साथी बना लो। सबने मिलकर खरगोश से पूछा, भाई तुम हमारी क्या मदद करोगे? क्या बोला कि भाई तुम हमारी क्या मदद करोगे? खरगोश ने जवाब दिया, अपने नुकीले दांतों से लकड़ी काटूँगा। क्या बोला? अपने नुकीले दांतों से लकड़ी काटूँगा। सब जानवर घर बनाने लगे। इतने में कहीं से एक मुर्ग आ निकला। क्या निकला? आ, मुर्ग आ निकला और पूछने लगा, दोस्तों क्या कर रहे हो? सबने एक साथ जवाब दिया, घर बना रहे हैं। सबने एक साथ क्या जवाब दिया बेटा? घर बना रहे हैं। मुर्ग बोला, भाइयों मुझे भी साथी बना लो। क्या बोला मुर्ग ने? यानी मुर्गे ने क्या बोला? भाइयों मुझे भी साथी बना लो। सब जानवरों ने मुर्ग से पूछा, तुम क्या करोगे? तो मुर्ग ने कहा, तुम्हारी चौकीदारी करूँगा, तुम्हारा चौकीदार बनूँगा। यहाँ पे क्या लिखा बेटा? मुर्ग ने क्या बोला? तुम्हारा चौकीदार बनूँगा और तुम्हें सुबह सवेरे उठाया करूँगा। जाहिर सी बात है, आप सबको पता है कि जब सुबह होती है तो मुर्गा बोलता है कुकड़ू और फिर उसकी आवाज़ सभी सुन के उठ जाते हैं, है ना? तो सब जानवरों ने मिलकर घर बनाया। मुर्ग चौकीदार बना। सब साथी नए घर में खुश खुश रहने लगे। मियाँ मुर्ग रोज आना सुबह सवेरे उठकर ये गीत गाते। कौन सा गीत गाते बेटा? चलो सा।
नींद से जागो, नींद से जागो, कुकड़ू भाई कुकड़ू काम को जाओ, काम को जाओ, कुकड़ू भाई कुकड़ू फिर से एक बार सुन लेते हैं। नींद से जागो, नींद से जागो, कुकड़ू भाई कुकड़ू काम को जाओ, काम को जाओ, कुकड़ू भाई कुकड़ू तो जैसे ही मुर्गा बांक लगाता था, सारे जानवर उठ जाते थे। ये देखिए, ये मुर्गा घर की छत पर बैठ के कुकड़ू की बांक लगा रहा है है ना? और सबको जगा रहा है उठ जाओ और अपने काम पे लग जाओ, है ना? तो ये चैप्टर बेटा आप सबको मज़ा आया होगा पढ़ने में, समझ में भी आया होगा। तो चलिए इसका सवाल जवाब भी हम सभी कर लेते हैं। क्या सवाल है कि हिरन ने बकरे से क्या क्या पहले ही लाइन में हमने पढ़ा था। हिरन ने अपने दोस्त बकरे से कहा, आओ एक घर बनाएँ। क्या बोला था बेटा? आओ एक घर बनाए। दूसरा सवाल क्या? हिरन और बकरे ने घर के लिए कैसी जगह पसंद की? हिरन और बकरे ने एक हरे भरे पहाड़ के पास घर की जगह पसंद की। ठीक है बेटा, कैसी जगह पसंद की थी? हरे भरे पहाड़ पर एक जगह पसंद की थी जो कि बहुत खूबसूरत थी। ज़ाहिर सी बात है बेटा, पहाड़ बहुत खूबसूरत होते हैं, उस पर हरियाली होती है ठंडा ठंडा सा मौसम होता है, बहुत ही निहायत खूबसूरत होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। घर बनाने के लिए खरगोश ने क्या ज़िम्मेदारी ली? घर बनाने के लिए खरगोश ने क्या ज़िम्मेदारी ली? तो घर बनाने के लिए खरगोश ने अपने नुकीले दांतों से लकड़ी काटने की ज़िम्मेदारी ली। क्या ली थी खरगोश ने? नुकीले दांतों से लकड़ी काटने की ज़िम्मेदारी ली थी। आगे चलते हैं बेटा। अब चौथा सवाल क्या है बेटा कि बतख ने घर बनाने के लिए क्या है यहाँ पे? एक बार फिर से देख लेते हैं। बतख घर बनाने के लिए क्यों तैयार हुई? क्यों तैयार हुई? बतख अकेली रहती थी और अकेले रहकर उसका जी नहीं लगता था, इसलिए वो हिरन और बकरे के साथ घर बनाने के लिए तैयार हो गई और उसने कहा कि मैं घर के छत के लिए घास चुनकर लाऊँगी। है ना बेटा? बतख ने भी तो मदद की थी। अब फिर पांचवा क्वेश्चन क्या है बेटा? मियाँ मुर्ग सुबह सवेरे कौन सा गीत गाते थे? मियाँ मुर्ग सुबह सवेरे उठकर यह गीत गाते थे, अभी जो हमने लास्ट में पढ़ा था। नींद से जागो, नींद से जागो, कुकड़ू भाई कुकड़ू काम को जाओ, काम को जाओ, कुकड़ू भाई कुकड़ू तो मियाँ मुर्ग ने क्या बोला था बेटा? ये देखिए, ये आपको इसे याद कर लेना, और याद करोगे ना तो बड़ा मजा आएगा आप इसको बोलोगे तो। आगे चलते हैं बेटा। ये देखिए यहाँ पे क्या है, खाली जगह है और इसे हमें भरना है, फिल करना है, यानी फिल इन द ब्लैंक्स है, फिल करना है। और सामने इसके बेटा हेल्प बॉक्स भी दे रखा है। पहले में क्या है कि एक हरे हरे डैश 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 पहाड़ के पास घर बनाने की घर की जगह पसंद की। तो डैश डैश में क्या भरोगे बेटा? भरे, हरे भरे, है ना, हरे भरे पहाड़ के पास यहाँ पे क्या लिखोगे बेटा आप? भरे। ओके, आगे चलते हैं। दूसरा सवाल क्या है बेटा? पास ही एक डैश डैश रहा करती थी, बकरी या बतख? बतख रहा करती थी ना, तुम बतख कैसे लिखेंगे? ए, ये ऐसे करके बतख। हो गया है ना? आगे चलते हैं। तीसरा सवाल क्या है? अपने नुकीले दांतों से डैश डैश काटूँगा, क्या काटूँगा? मिट्टी काटूँगा, लकड़ी काटूँगा। किसने बोला था ये? ये तो खरगोश ने बोला था, है ना? आप सबको पता है, लकड़ी काटूँगा। आगे या डैश डैश की जगह पे सुंदर सी राइटिंग में आप लिखेंगे, खूबसूरत सी राइटिंग में। ओके बेटा। चौथा क्या है? सब जानवर डैश डैश बनाने लगे। घोंसला बनाने लगे? नहीं तो घर बनाने लगे थे ना वो। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बेटा? घर बनाने लगे थे। सभी सभी जानवर मिलजुल कर एक साथ घर बनाने लगे और सभी बहुत खुश थे। अच्छा बेटा, तीसरे सवाल पे क्या है? आप सभी बहुत ध्यान से देखेंगे। तीसरे में हुरूफ दिया हुआ, लफ्ज दिया हुआ है, आपको उसके हुरूफ अलग करने हैं। सब तो सबसे पहला क्या है? बहन। बे लिखा आपने, हे नू, बहन हो गया। फिर बतख है, बे तोए और खे मिला के क्या हो जाएगा? बतख। तो बेटा ये सारी चीज़ें बहुत आसान है और आप तो बहुत ही स्मार्ट बच्चे हो, आप सभी बहुत ज़हीन हो, आप सभी बहुत अच्छे से कर सकते हो। अब ये आ गया बकरा। बकरा में देखिए कौन कौन से हुरूफ है। सबसे पहले तो बे दिखा हमें, फिर काफ दिखा, बक हो गया, फिर रे दिखा, बकर हो गया, अलिफ लगा दिया, बकरा हो गया। अब यहाँ पे क्या है बेटा? यहाँ पे वैसे मैंने सामने लिख रखा है बट समझा देती हूँ। नुकीले, तो सबसे पहला हुरूफ क्या है बेटा? नून है। फिर उसके बाद क्या है? काफ है। फिर क्या है? ये है, नुकी हो गया, फिर लाम है, फिर बड़ी है, नुकीले, है ना? है ना इजी? अब आगे चलते हैं, निकलना। निकलना नून, काफ, लाम, नून, अलिफ, निकलना। इस तरीके से हमने इसे सॉल्व कर लिया चुटकियों में। अब कह रहे हैं बेटा कि हुरूफ को मिलाकर लफ्ज़ बनाइए। यहाँ पे हुरूफ दिए हुए हैं और हमें इसका क्या बनाना है बेटा? लफ्ज़ बनाना है। क्या बनाना है? लफ्ज़। ओके, ये क्या है? हमने जीम को आधा बनाया, जीम हो गया, और फिर इसी में लाके हमने आधा गाफ जोड़ दिया। ओके, अब ये भी हे लगाना है, हमने लटकने वाला हे लगा दिया, तो क्या हो गया बेटा? ये जगह। फिर आगे चलते हैं, फिर कह रहे हैं पहाड़ लिखना है। क्या लिखना? पे है, लटकने वाला हे, अलिफ, रे, पहाड़ हो जाएगा। बेटा देखो ये मैं लिख तो रही हूँ लेकिन इससे मुझसे बहुत अच्छा वाला लिखना तो नहीं आता, इसीलिए मैंने पहले से ही लिख दिया। आपको पहाड़ ऐसे लिखना है, ठीक है, बट वो मैं बता सकती हूँ कि हाँ इसको कैसे मैं लिख सकती हूँ, ठीक है। अब ये है सींग। देखो बेटा सींग कैसे है, आधी हमने सी बनाई और फिर इसी में हमने ये जोड़ दिया, सी हो गया। फिर हमने इसी में नून जोड़ दिया, सीन हो गया, और फिर ला के हमने क्या कर दिया, इसमें गाफ जोड़ दिया, तो क्या हो गया बेटा? ये सींग हो गया। अब आगे चलते हैं, ये क्या है? अकेले, अलिफ, काफ आधा, बड़ी ये अके हो गया, लाम और ये अकेले, है ना? यहाँ सामने लिख भी दिया है मैंने। ऐसे ठीक इसी तरह होगा खर खर, खे बनाया आधा, इसी में हमने रे जोड़ दिया, खर हो गया, है ना? गाफ में वाव जोड़ दिया, ये गाफ में और हमने ये वाव जोड़ दिया, खर गो हो गया। और शीन क्या हो गया बेटा? खरगोश, है ना? आगे चलते हैं। आगे क्या दे रखा है बेटा यहाँ पे? मैच करना है आपको, सही मिलान करना है, हिस्सा अलिफ और बे का सही जोड़ मिलाना है हमें। ओके, यानी मैचिंग मैचिंग करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, अलिफ है ये और ये बे है। यहाँ पे मैंने one two three four five कर दिया बेटा, इसे आप कर सकते हो। यहाँ मैंने समझाने के लिए थोड़ा सा छोड़ दिया था, है ना? ये थोड़ा सा जूम कर देती हूँ इसको। और वैसे एक चीज़ बताऊँ, मुझे लगता है बच्चों को मैचिंग करना बड़ा पसंद आता है। हिरन, हिरन क्या था? हिरन ने क्या किया था बेटा? ज़मीन खोदा, ठीक। और खरगोश ने क्या किया था? खरगोश ने तो अपने नुकीले दांतों से लकड़ी काटी थी, है ना? और बकरा, बकरा क्या था? बकरे, बकरा जो था लकड़ी लाया था। और बतख ने क्या किया था? बतख तो घास चुनकर लाई थी ना। और मुर्ग ने क्या किया था? चौकीदारी करना, यानी मुर्ग ने चौकीदारी की थी। तो इस तरीके से हम इसे मैच कर सकते हैं, ठीक है बेटा, ओके। और बेटा अगर आपको ये चैप्टर समझ में आ गया हो तो प्लीज़ इसे आप बहुत अच्छे से अपनी कॉपी पे सजा सजा के लिखेंगे, और अगर कोई डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछेंगे। तो आज हम एक नई चीज़ पढ़ेंगे बेटा, क्या पढ़ेंगे? ज़मीर। आप सबने इंग्लिश में प्रोनाउन पढ़ा होगा, हिंदी में सर्वनाम पढ़ा होगा। क्या पढ़ा होगा? सर्वनाम। और आज फिर हम उर्दू में क्या पढ़ेंगे बेटा? ज़मीर। प्रोनाउन को उर्दू में ज़मीर बोलते हैं, सर्वनाम को उर्दू में ज़मीर बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? ज़मीर। बेटा मैं इसलिए इसको हिंदी और इंग्लिश दोनों में बता रही हूँ क्योंकि आप दोनों ने आप सबने पढ़ा ही पढ़ ही रखा होगा। अगर आपने इसको पढ़ा रख, पढ़ रखा है, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आप ज़मीर उर्दू में भी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। तो ज़मीर की डेफिनेशन क्या है बेटा? ऐसे अल्फाज जो किसी नाम की जगह इस्तेमाल होते हैं उसे ज़मीर कहते हैं। जैसे मैं, तुम, वो, उस, हमने, हमारे, तुम्हारे, हमने, तुमने वगैरह वगैरह, इस तरीके के बहुत सारे जो होते हैं बेटा वो ज़मीर होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है, अब हम इसे समझते हैं, ठीक है। बहुत अच्छा, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ना, क्योंकि बहुत क्लियर नहीं दिखाई दे रहा। अब आएगा ये, बहुत अच्छा, मैं तैयार हूँ। अब इसमें ज़मीर क्या है बेटा? मैं, है ना।
ये देखो, मैं ज़मीन खोदूँगा, तुम लकड़ियाँ लाओगे। अगर मैंने ये सेंटेंस तुम्हें दे दिया, आप सबको दे दिया और बोलूँ, बोलूँगी कि बेटा इसमें ज़मीर ढूंढो, ज़मीर कहाँ है, तो सीधे आप कहाँ पे सर्किल करोगे, मैं पे करोगे और तुम पे करोगे कि ये रहा मैम, ज़मीर ने हमने ढूंढ लिया। मुझे अपना साथी बना लो, इसमें ज़मीर कहाँ है बेटा, ये है, मुझे तुम्हारा चौकीदार बनूँगा, तुम्हारा। तो इस तरीके के जो होते हैं बेटा सेंटेंस, अगर हमने दे दिया और टेस्ट लेने को बोला कि बेटा चलो इसका टेस्ट दो और आप मुझे इसमें से ज़मीर ढूंढ के दिखाओ, सर्किल करो या टिक करो, तो इस तरीके से आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और आपको बेटा ये चीज़ समझ में भी आ गई कि ज़मीर कहते किसे हैं। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल एक चीज़ मैं और सब आप सबको बता देती हूँ कि जैसे मैंने एक सेंटेंस बोला, और शबनम एक अच्छी लड़की है, शबनम अपने वालिदैन की खिदमत करती है, ठीक है, शबनम खाना बहुत अच्छा बनाती है, शबनम अपने घर का पूरा काम करती है, शबनम डेली स्कूल जाती है, वक्त पे काम करती है, शबनम शबनम बार बार मैं बोल रही हूँ, नहीं अच्छा लग रहा ना, आपने एक बार खाली बोल दिया शबनम एक अच्छी लड़की है, वो अपने वालिदैन की खिदमत करती है, उसे खाना बनाना अच्छा लगता है, वह रोज़ाना स्कूल वक्त पर जाती है, उसे वक्त पे काम करना अच्छा लगता है। तो वह, वो, उसे, उसको, ये सारी चीज़ें क्या है बेटा, ज़मीर है ना, ज़मीर। और शबनम क्या है, इस्म है, संज्ञा है, नाउन है। तो इस तरीके से हम समझ सकते हैं। तो बेटा उम्मीद करती हूँ कि आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया हो और ये ज़मीर ज़रूर लिखेंगे आप, ठीक है। अब यहाँ पे बेटा क्या दे रखा है, खूबसूरत बतख सुबह खरगोश मुर्ग। तो बेटा इसे आप बहुत ही खूबसूरत सी राइटिंग में, खुशखत राइटिंग में आप यहाँ पे इसे लिखेंगे पेंसिल या पेन से। बेटा मेरी राइटिंग बहुत अच्छी तो नहीं है, लेकिन आप मुझसे ज़्यादा अच्छा लिख सकते हैं, ठीक है बेटा। और बेटा प्लीज़ अगर आपको ये चैप्टर समझ में आ गया हो, बहुत अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओके बेटे, बाय।